दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे आर्हिनियस समीकरण के बारे में। दोस्तों ये आर्हिनियस समीकरण है क्या और क्या कहता है, इन सभी के बारे में हम लोग जिक्र करेंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आर्हिनियस इक्वेशन और बड़ा ही दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, A double R H E N I U S. दोस्तों ये आर्हिनियस इक्वेशन ये क्या कहता है और बड़े हम लोग दोस्तों इसे सिंपल वे में समझेंगे। दोस्तों आर्हिनियस इक्वेशन जो होता है, समीकरण होता है के इक्वल टू होता है A into E raise to power minus E A upon R T. अभी इसके पहले हमने एक वीडियो लेक्चर में इसके बारे में बताया भी है, ठीक। दोस्तों यही है आर्हिनियस इक्वेशन, आर्हिनियस समीकरण K equal to E A into E raise to power minus E A upon R T. समीकरण दोस्त दोस्तों एक को आर्हिनियस समीकरण कहते हैं, आप जरा ध्यान दीजिए। जहां के क्या है दोस्तों, के रेट कांस्टेंट है, वेलोसिटी कांस्टेंट ये आप जानते ही हैं। ए क्या है दोस्तों, आर्हिनियस कांस्टेंट होता है, राइट। ई ई ए क्या, ई ए क्या होता है दोस्तों, एक्टिवेशन एनर्जी। क्या है दोस्तों, एक्टिवेशन एनर्जी, सक्रियण ऊर्जा। यहाँ पर देखिए K rate constant, A Arrhenius constant, E A activation energy, R gas constant eight point three one four joule per kelvin into mole. और दोस्तों टी क्या है, टेम्परेचर है, परम ताप होता है, राइट। दोस्तों ये है आर्हिनियस समीकरण। चलिए इसे हम कैलकुलेट करते हैं जो आपके एनसीईआरटी में गिवन है, ठीक। अब दोस्तों समीकरण एक का दोनों पक्षों में लाग, इसके पूर्व दोस्तों आप वीडियो लेक्चर में देखिए, यहाँ पर इसका मतलब हमने पूरा समझा दिया है। दोस्तों एक हेडिंग है, आप जरा जाके वहाँ पे देख लीजिएगा, रोल ऑफ कैटलिस्ट, उत्प्रेरक का जो प्रभाव है, उत्प्रेरक का जो गुण होता है रासायनिक अभिक्रिया के लिए, तो वहाँ पर हमने इसके बारे में बताया है, आसानी से हमने वहाँ पर समझाया है। जब एक्टिवेशन एनर्जी दोस्तों घटती है तो के का मान बढ़ता हुआ चला जाता है, क्योंकि ये नेगेटिव में घटने का मतलब जीरो की ओर आएगा, तब के का मान बढ़ेगा, ठीक। चलिए समीकरण एक का दोनों पक्षों में लॉग लेने पर, समीकरण दोनों पक्षों में लॉग यानी एल एन भी तो ले सकते हैं, एल एन के, एल एन के, यहाँ पे ध्यान दीजिए, L N K equal to L N A of E raise to power E A upon R T. यहाँ पर देखिए L N K equal to L N A into E raise to power E A upon R T. अच्छा, अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए दोस्तों, L N K equal to L N A plus, अच्छा log M into N, log M plus log N होता है, तो log L N A plus L N E raise to power E A upon R T. ये दोस्तों यहाँ पे आप समझ पा रहे हैं L N A into E raise to power minus A upon R T. दोस्तों ए इंटू ई है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक। अब दोस्तों L N K equal to क्या हो जाएगा, L N A minus E A upon क्या हो जाएगा, आर टी। भाई यहाँ पे देखिए log X to the power A base X, तो ये दोस्तों पहले चला आ जाएगा, पहले चला आएगा, और लाग एक्स बेस एक्स यानी लाग ई और बेस ई का वैल्यू क्या हो जाएगा दोस्तों, वन हो जाएगा। बात समझ में आई। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, L N base E, E raise to power minus E upon R T, L N K equal to L N A minus E A upon R T, ये पहले आएगा। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, इसे एल एन को हम लाग में कन्वर्ट करेंगे और बेस टेन में कन्वर्ट करेंगे। तो हम क्या करेंगे, बेस टेन में कन्वर्ट करने के लिए टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से हम मल्टीप्लाई कर देंगे लॉग के base ten equal to two point three zero three, यहाँ लॉग ए बेस टेन, ये है लॉग ए और base ten minus E A upon R T. दोस्तों यहाँ पर टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से जब हम डिवाइड करते हैं तो लॉग के base ten equal to log A base ten minus E A upon two point, इसमें जब डिवाइड करते हैं two point three zero three upon R into sorry E A upon minus A upon two point three zero three into R T. ठीक, तो ये दोस्तों ये भी आपका एक आर्हिनियस समीकरण है। अभी आगे और हम समझते हैं जो आपकी एनसीईआरटी बुक में दिया गया है। दोस्तों ये ध्यान में रखना है, ये भी आपका एक आर्हिनियस इक्वेशन है। अच्छा, यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर जब टेम्परेचर को हम के वन, टेम्परेचर को जब हम टी वन कर देते हैं तो वेलोसिटी जो कांस्टेंट होता है, वेग स्थिरांक होता है, वो भी के वन हो जाता है। जब टेम्परेचर को टी टू कर देते हैं तो वेलोसिटी कांस्टेंट भी क्या हो जाता है दोस्तों, के टू हो जाता है। यानी दोस्तों जब हम इसका वैल्यू के वन करेंगे तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, टी वन हो जाएगा, इसका वैल्यू टी टू करेंगे तो इसका भी वैल्यू टी टू हो जाएगा, राइट। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, इस समीकरण से हम लोग हल करेंगे। अभी इस समीकरण को हमने आपको बताया भी, L N K equal to L N A minus E A upon R T, यही हमने बताया है। भाई से हमने बाद में two point three zero three log base ten में कन्वर्ट किया था। अच्छा, जब T one equal to K one, तब यहाँ पे ध्यान दीजिए टी टू का जो वैल्यू हो, टी होगा टी वन से क्या होगा, अधिक होगा। जब T two equal to K two, तब के टू का वैल्यू क्या होगा, के वन से अधिक हो जाएगा। बात समझ में आ रही है ना, यानी यहीं पर दोस्तों कह रहा है तब टी टू का वैल्यू टी वन से अधिक हो जाएगा। जब टी वन का मान के वन के बराबर हो, जब टी वन के वन हो जाएगा, टी टू के टू हो जाएगा, तब T one T two T one से बड़ा हो जाएगा और के टू के वन से बड़ा हो जाएगा। इसका मतलब ये है। अब जरा ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर, यहाँ पे जब दोस्तों यहाँ पे हम के वन लेंगे तो यहाँ पे टी वन ले लेंगे, ठीक। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर L, L N K one equal to L N A minus E A upon R T one, equation number second. L N K two equal to L N of A minus E A upon R T two, equation number third. ठीक, इक्वेशन दोस्तों थर्ड में से हम सेकंड को क्या करेंगे, माइनस करेंगे। थर्ड है ये सेकंड है, इसमें जब इसे दोस्तों हम लोग माइनस करते हैं तो क्या हो जाता है, L N K two minus L N K one, बात सुनिए, L N K two minus L N क्या हो जाएगा दोस्तों, K one equal to minus E A. अब जरा ध्यान दीजिए, इसे हम क्या कर रहे हैं, समीकरण तीन में से दो को माइनस कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, L N K two minus L N K one, L N K two minus L N K one, इससे माइनस किया, अब इससे इससे माइनस कर देंगे, माइनस ये दोस्तों ये वाला जो वैल्यू है L N of A L N of A cancel हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा, minus A upon R T two minus, फिर यहाँ पे दोस्तों इसका minus minus A upon R T one, right. अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर दोस्तों क्या है, एल एन, अब ये दोस्तों क्या हो जाएगा कि इसे हम log M minus log N को क्या हम ऐसे नहीं लिख सकते, L N K two upon K one equal to minus E A upon R T two. यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे माइनस कॉमन ले लिए या माइनस ना कॉमन लीजिए तो minus E upon R T two minus minus गुणा प्लस हो जाएगा E upon R T one, ठीक। L N K two upon K one equal to E A upon R T one minus E A upon R T two, इतना तो हल हो ही जाएगा ना भाई। इसे हमने पहले ले लिया, इसे हमने बाद में रख दिया, ठीक। अब चलिए इसे हम थोड़ा आगे हल करते हैं, देखते हैं इसमें क्या आता है। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, अब दोस्तों इसे हम लॉग बेस टेन में कन्वर्ट करने के लिए two point three zero three से मल्टीप्लाई कर दिया, two point three zero three log K two upon K one equal to, दोस्तों इन दोनों में आप ध्यान दीजिए कॉमन क्या है, E A upon R common है भाई, ई ए अपान आर इसमें भी है, ई ए अपान आर इसमें भी है, ई ए अपान आर, और ये दोस्तों square bracket one upon T one minus one upon दोस्तों क्या हो जाएगा टी टू, ठीक। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए दोस्तों, टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री को हमें हटाने के लिए यहाँ हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से। जब दोस्तों आप डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू क्या निकल के आएगा, log K two upon K one equal to E A upon, जरा ध्यान दीजिएगा ई ए अपान हमने डिवाइड किया था two point three zero three into R, और दोस्तों जब इसका हम जब एल सी एम लेंगे T one into T two और ये हो जाएगा T one T one cancel, ये T two minus T one, right. तो इस प्रकार से दोस्तों आप लोग सीख पाए आर्हिनियस इक्वेशन के बारे में। तो इस प्रकार से दोस्तों आप लोग सीख पाए आर्हिनियस इक्वेशन के बारे में। दोस्तों लगभग सभी वीडियो लेक्चर केमिकल काइनेटिक्स से रिलेटेड हमने वीडियो लेक्चर बना के अपलोड कर दिया है। और दोस्तों यदि आपको कहीं समस्या होगी, किसी न्यूमेरिकल समस्या, किसी हेडिंग समस्या, तो आप हमारे हमारे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलना और उनसे संबंधित हम वीडियो लेक्चर आपको प्लेलिस्ट में प्रोवाइड कर देंगे। और इसके बाद दोस्तों हम लोग अगले वीडियो लेक्चर मुलाकात करेंगे। और आप हमारे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलना। Thanks for watching, thanks lot, धन्यवाद।